भारतीय फिल्म जगत के तीन सुपरस्टार धर्मेंद्र, सुनील दत्त और फिरोज खान में ये समानता है कि उनके भाइयों ने अभिनय की दुनिया में अपना नसीब अपना कर देखा, पर दर्शकों ने किसी को भी स्वीकार नहीं किया। इन सुपरस्टार की सूची में मनोज कुमार जैसे बहुआयामी कलाकार भी हैं, जिनका भाई बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुआ। पर फ्लॉप का ठप्पा उनकी बुरी एक्टिंग के कारण नहीं पड़ा, बल्कि उन्हें अच्छी किस्मत का सहारा नहीं मिला था। तो चलिए पेंटर बाबू वाले Rajeev Goswami की कहानी जानते हैं। उनकी समीक्षा करते हुए हमने ये जाना है कि उन्होंने भी वही गलती की थी जो सुनील दत्त के भाई सोमदत्त से हुई थी। नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं संगीता की आवाज़, biography and real life story की यादों के सफ़र में। इस सीरीज में हम याद करेंगे मनोज कुमार के छोटे भाई Rajeev Goswami को। Rajeev Goswami का जन्म 1953 यानी उन्नीस सौ तिरपन को दिल्ली में हुआ था। उनके बड़े भाई मनोज कुमार को तो जानते ही हैं। उनकी एक बड़ी बहन नीलम गोस्वामी भी हैं, जिसकी शादी फिल्मकार अशोक भूषण से हुई थी। इन्होंने ही सुपरहिट फिल्म शिरडी के साईं बाबा बनाई थी। Rajeev Goswami के पिताजी का नाम एच एल गोस्वामी है और माताजी का नाम कृष्णा कुमार गोस्वामी है। एच एल गोस्वामी के छोटे भाई आर एन गोस्वामी अपने परिवार के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने फिल्म जगत में कदम रखा था। गोस्वामी परिवार के रिश्ते भाकरी परिवार से थे। इस भाकरी परिवार ने Lekhraj Bhakri, सुभाष और Mulkraj Bhakri जैसे कामयाब लेखक और फिल्मकार फिल्म जगत को दिए थे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उनके बाद मनोज कुमार का आना हुआ। Rajeev Goswami का बचपन भाई का अभिनय देखते हुए बीता। उनके परिवार में लेखक से लेकर कैमरामैन तक सभी सदस्य थे। इस वजह से घर में फिल्मी माहौल रहता था। Rajeev Goswami की पहली फिल्म painter babu बहुत बड़ी विवादित फिल्म थी। मनोज कुमार पिछले 20 साल से इस कहानी पर फिल्म बनाना चाहते थे, पर बाकी प्रोजेक्ट्स के कारण देर हुई। अंततः क्रांति जैसी बिग बजट वाली फिल्म बनाने के बाद उन्हें लो बजट फिल्म बनाने का ख्याल आया। इस वजह से उन्होंने पेंटर बाबू बनाने का फैसला किया। निर्देशक के रूप में बहन के पति अशोक भूषण का चयन हुआ, जिन्होंने इससे पहले आहुति जैसी फ्लॉप और शिरडी के साईं बाबा जैसी सुपरहिट फिल्म का निर्देशन किया था। अशोक भूषण मनोज कुमार के बेटे विशाल गोस्वामी को हीरो के रूप में लॉन्च करना चाहते थे, पर मनोज कुमार अपने भाई Rajeev Goswami और प्रेमनाथ के बेटे मोंटी, इन दोनों को लेकर शूटिंग शुरू करने वाले थे। इस कारण से इन दोनों कलाकारों ने कई सारे साल इंतजार में गंवा दिए।
ऐसे में मोंटी ने खुद के मन से फिल्म छोड़ दी। अंततः क्रांति फिल्म के बाद 1982 में painter babu film की शूटिंग शुरू हुई। इस फिल्म के साथ खूबसूरत अभिनेत्री मीनाक्षी शेषाद्री पहली बार डेब्यू करने वाली थी, पर फिल्म के रिलीज के पहले हीरो फिल्म साइन कर ली। इस बात का नुकसान Rajeev Goswami को हुआ, क्योंकि पेंटर बाबू से अधिक हीरो फिल्म को भारी सफलता मिली। फिल्म इतिहासकारों का मानना है कि पेंटर बाबू की शूटिंग के वक्त मनोज कुमार कैमरामैन के काम में दखलंदाजी कर रहे थे। एक एक शॉट को बार बार फिल्माया गया और इसी कारण से रिलीज शेड्यूल बदलता गया। ऐसे में छोटे भाई होने के नाते Rajeev Goswami किसी को कंप्लेंट भी नहीं करते थे। उन्हें अपने भाई पर पूरा विश्वास था और मनोज कुमार ने भी राजीव का करियर संवारने में पूरी जान लगा दी। अंततः Rajeev Goswami की फिल्म painter babu 1983 में रिलीज हुई। फिल्म के गानों ने अच्छा प्रदर्शन किया, पर मनोज कुमार जैसी एक्टिंग करके Rajeev Goswami को कुछ खास फायदा हुआ नहीं। फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुई, यहाँ तक कि प्रोडक्शन कास्ट भी रिकवर नहीं हुई। उसी साल मीनाक्षी की फिल्म हीरो रिलीज हो गई, जिसने सबसे अधिक पैसे कमाए। उस वक्त कहा जाने लगा कि Rajeev Goswami अक्सर मनोज कुमार के गैरेज में बैठकर शराब पीने लगे थे। उनके मन को बड़ा आघात पहुंचा था। माधुरी मैगजीन को दिए एक इंटरव्यू में खुद राजीव बताते हैं कि उस वक्त उनके पिताजी का देहांत हुआ था। फ्लॉप फिल्म के साथ डेब्यू करने के बाद भी अन्य फिल्मकारों ने उन्हें अपनी फिल्म में कास्ट करने की कोशिश की, पर उन्होंने एक के बाद एक सभी फिल्मों को ठुकरा दिया और वहां अगले तीन साल में मीनाक्षी शेषाद्री ने सुपरहिट फिल्में देकर सबको चौंका दिया। खबरें बनने लगी कि painter babu film ने फिल्म जगत को फ्लॉप हीरो के साथ एक हिट हीरोइन दी है। माधुरी मैगजीन में प्रकाशित हुए उस इंटरव्यू को पढ़कर ऐसा प्रतीत होता है कि Rajeev Goswami को इस बात का थोड़ा भी फर्क नहीं पड़ा होगा। उन्होंने खुद का बचाव करते हुए कहा था कि बाकी लोगों की एक्टिंग और उनकी एक्टिंग में बड़ा अंतर है। पेंटर बाबू के फ्लॉप होने के बाद Rajeev Goswami की अगली फिल्म कलयुग और रामायण 1987 में रिलीज हुई। इसके बाद 1989 में Clerk रिलीज हुई। दुर्भाग्य से ये दोनों फिल्में फ्लॉप हुईं। ना गाने चले और ना ही अच्छी कमाई हुई। उसके बाद बतौर हीरो और डायरेक्टर उनकी अगली फिल्म Deshwasi 1991 में रिलीज हुई। इसने भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। इसके बाद Rajeev Goswami फिल्म जगत से गायब हो गए। इसमें कोई शक नहीं था कि वे एक अच्छे अभिनेता थे, पर उन्होंने अपने जीवन में बेहद गलत निर्णय लिए थे। आपको बता दूं कि अनिल कपूर की पहली फिल्म लैला सबसे पहले Rajeev Goswami को मिली थी, पर उन्होंने फिल्मकार सावन कुमार को इनकार कर दिया। सावन कुमार जैसे महान फिल्मकार की फिल्म ठुकराना उनका सबसे गलत फैसला साबित हुआ। इस पर आपको क्या लगता है, ये कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। धन्यवाद।